केंद्रीय चुनाव आयोग ने शनिवार को देश में होने वाले लोकसभा चुनाव के तारीखों का ऐलान कर दिया है, जिसके अनुसार पूरे देश में कुल सात फेज में लोकसभा के चुनाव होंगे। वहीं एमपी की उनतीस लोकसभा सीटों पर चार फेज में चुनाव कराए जाएँगे। प्रदेश में इनकी शुरुआत 19 अप्रैल से होगी और आखिरी चरण का चुनाव 13 मई को होगा। पहले चरण में प्रदेश की छह लोकसभा सीटों पर मतदान कराया जाएगा। उनमें छिंदवाड़ा, जबलपुर, मंडला, सीधी, शहडोल और बालाघाट शामिल है। मध्य प्रदेश में चार चरणों में होने वाले लोकसभा चुनाव के पहले चरण के लिए आज से नामांकन शुरू हो चुके हैं। आइए मैं आपको बताती हूँ क्या है पूरा मामला। मैं हूँ सपना और आप देख रहे हैं। बीस मार्च से नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। बुधवार से शुरू हुए नामांकन 27 मार्च तक चलेगा। इसके बाद 28 मार्च को नामांकन की जांच कराई जाएगी, जिसके बाद 30 मार्च तक ही उम्मीदवार लोकसभा चुनाव से अपना नाम वापस ले सकेंगे। एमपी में 19 जुलाई को होने वाले पहले चरण के चुनाव के लिए आज प्रत्याशी नामांकन का फॉर्म भरेंगे। सीधी से लोकसभा प्रत्याशी डॉक्टर राजेंद्र मिश्रा, शहडोल से बीजेपी उम्मीदवार himadri singh ने अपना नामांकन जमा किया है। और इसके लिए प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव और उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ला, कैबिनेट मंत्री प्रहलाद पटेल और धौनी विधायक कुंवर सिंह टेकाम भी नामांकन के वक्त वहां मौजूद थे। मध्य प्रदेश में पहले फेज के लिए नामांकन शुरू हो चुका है, लेकिन अभी तक कांग्रेस अपने बचे हुए 18 प्रत्याशियों के नामों की घोषणा तक नहीं कर पाई है। जिन सीटों पर प्रत्याशियों का ऐलान हो चुका है, उनमें सीधी लोकसभा सीट पर बीजेपी ने डॉक्टर राजेंद्र मिश्रा को कांग्रेस के पूर्व मंत्री कमलेश्वर पटेल को मैदान में उतारा है। मंडला सीट पर कांग्रेस ने ओमकार सिंह मरकाम के खिलाफ बीजेपी ने फग्गन सिंह कुलस्ते को उतारा है। छिंदवाड़ा से बड़ा मुकाबला नकुलनाथ और विवेक बंटी साहू के बीच होना है। वहीं बालाघाट, शहडोल और जबलपुर से कांग्रेस के प्रत्याशियों का ऐलान होना अभी तक बाकी है। आप ऐसे ही देश और दुनिया की खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ प्रदेश।